नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और मैं साथ में जुड़ी हूँ सोना मैम और अभी पूरी पूरी टीम आने वाली है। बैंक ऑफ इंडिया 2023 एक मतलब बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी सभी पेरेंट्स के लिए। पीओ मतलब जो देख रहे हैं सपना कि मुझे बैंक में पीओ लेवल की जॉब चाहिए और एक सिंपल सा एग्जाम क्रैक करना है, कोई प्री नहीं, कोई मेंस नहीं, एक single day examination followed by group discussion and personal interview. एक बहुत ही बेहतरीन आपके सामने अपॉर्चुनिटी है बैंक ऑफ इंडिया और इसी अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने के लिए कल से हमारा जो है एक मिशन, एक स्टेप, एक बहुत बड़ा स्टेप शुरू होने वाला है और कैसे क्या होने वाला है सब डिस्कशन करेंगे। बट अभी सोना मैम जुड़ी हैं और शायद कुछ बहुत खास कहना चाहती हैं ma'am।
Thank you sir, thank you so much. So good evening everyone. यहाँ पे आज हम बैंक ऑफ इंडिया का, आपने जैसे थंबनेल पे देखा होगा कि आज हम Study Plan डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले uh, थोड़ा सा मैं जिक्र करूंगी, बैंक ऑफ इंडिया ने एक होप लाई सभी बच्चों के अंदर, क्योंकि uh, जब हम देख रहे थे, जब हम आरबीआई असिस्टेंट का वेट कर रहे थे, वो नहीं आया, बहुत होपलेस हो गए थे बच्चे। बट फिर एक बैंक ऑफ इंडिया, वो भी पीओ नहीं बल्कि क्रेडिट ऑफिसर के लिए आपके लिए सामने, हाँ, credit officer and IT officer.
और IT ऑफिसर।
मैं क्रेडिट ऑफिसर को मैं ज़्यादा इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि IT officer तो हम, हमें पता ही है स्पेशलिस्ट ऑफिसर का तो आता है, उसका सिलेबस जो रहता है, बट क्रेडिट ऑफिसर के लिए भी पीओ वाला ही सिलेबस हमें पढ़ना है, तो ये बहुत अच्छी बात है। साथ में 500 वैकेंसीज आई, इसी के साथ यहाँ पे इन्होंने ये भी हमारे साथ एक अच्छी चीज़ कर दी कि भाई एक ही एग्जाम होगा, उसके बाद जीडी, उसके बाद इंटरव्यू, उसके बाद आपकी कट ऑफ आएगी। अब आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि एक्चुअली कल से इसकी बैच स्टार्ट हो रही है, तो इसका Study Plan हमने क्या रखा है वो सब डिस्कस करेंगे। डेली बेसिस पे तो आप मेरे साथ जुड़ते ही हैं, रोज़ दोपहर डेढ़ बजे, उससे पहले मैथ्स की क्लास होती है एक बजे, फिर मेरी डेढ़ बजे क्लास होती है, ऐसे क्लासेस चलती हैं। अब हम क्या करने वाले हैं कि हम कल से एक रेगुलर बेसिस पे पेड क्लासेस में जो भी बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं, वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी एनरोल करा रखा है, तो कल से आपको क्या मिलने वाला है क्लासेस में, थोड़ा सा वो डिस्कस करेंगे।
मैम एक उससे पहले चीज़ मैं पूछूंगा आपको, मैं एज ए स्टूडेंट मान के पूछूंगा कि क्या आप ये फॉर्म भरेंगी? ये माइक है मैम।
सर माइक मैं पकड़ना चाहती हूँ।
अच्छा हाँ, तो क्या आप ये अभी क्या कहते हैं, इसका फॉर्म ओपन है अभी, ठीक है, शायद 25 तारीख लास्ट डेट है, शायद twenty fifth last date form filling की।
Twenty fifth is the last date. Yes yes yes
तो एज अ टीचर मैं आपसे एज अ स्टूडेंट मान के आपसे पूछूंगा कि मैम आप ये फॉर्म फिल करेंगी?
yes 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 <laughs> बिल्कुल।
बिल्कुल
और क्यों करूंगी पहले ये बता देती हूँ। अगर मैं एस्पिरेंट होती, चाहे मैं इक्कीस साल की हूँ, चाहे मैं छब्बीस साल की हूँ, कितने भी साल की होती, मैं इसे ज़रूर भरती। देखो जो फ्रेशर्स हैं, अब एक्चुअली सर इसमें एक वो आ रहा है कि जो फ्रेशर्स हैं वो उनके माइंड में ये है हम आईबीपीएस देंगे, हम डायरेक्ट जाएंगे। तो मैं बोल रही हूँ ठीक है जाना, पहले इसे क्लियर करके दिखा तो दो अपने आप को कि भाई हम भी इसे क्लियर कर सकते हैं। अगर इसे क्लियर कर लोगे तो आईबीपीएस आराम से क्लियर हो ही जाएगा। और दूसरी बात, एक्सपीरियंस इज वेरी इंपॉर्टेंट, एक अनुभव मिलेगा, उसके बिना आगे आप क्या ही दोगे, डायरेक्ट जाके आप वहां पे अनुभव लोगे, इससे अच्छा पहले ले लो।
बिल्कुल, हाँ
दूसरी चीज, हाँ कंटिन्यू करूँ?
एक और हाँ बिल्कुल, एक और क्लॉज है मेरा। हाँ आप कंटिन्यू कीजिए।
हाँ मैं एक बात और और जो स्टूडेंट्स जैसे एक तो मैंने ये बता दिया फ्रेशर्स एक है कि जिनकी पच्चीस से ज़्यादा एज है वो तो ज़रूर इसे भरे क्योंकि देखिए अभी ये अगर आपका हो जाता है तो आप ट्रेनिंग के बाद एक साल बाद आप वही ऑफिसर बन जाएँगे जो आप उस प्रोसेस के थ्रू जाने वाले हैं। तो आप क्या बोल रहे थे सर इसमें?
बिल्कुल तो मैम जैसे कि यहाँ पे बच्चों का कमेंट आता है कि सर मैं एग्जाम के लिए तो पढ़ लूँगा बिकॉज यहाँ पे सिंगल डे एग्जामिनेशन है जो कि पीओ मेंस लेवल का होगा। सिंपल बता रहा हूँ पीओ मेंस लेवल का एग्जाम होगा, हाई लेवल डीआई आएगी, हाई लेवल रीजनिंग आएगी, हाई लेवल इंग्लिश आएगी, बाकी जीए वगैरह आएगा। पीओ मेंस का एग्जाम होगा, मतलब यहाँ पे वो एक स्टेप आपको ऑलरेडी क्लियर कर दिया गया है जो आप प्रीलिम्स, क्योंकि बहुत सारे बच्चे प्रीलिम्स में ही बाहर हो जाते हैं, तो यहाँ पे प्रीलिम्स का टेंशन ही नहीं है, कोई प्रीलिम्स नहीं देना, केवल एक सिंगल एग्जामिनेशन देना है जिसमें आपको अटेम्प्ट भी उस प्रेशर में नहीं करने हैं। जैसे कि आप प्रीओ प्रीलिम्स का एग्जाम देते हैं तो उसमें देखते हैं कि आपको अटेम्प्ट करना है ताकि आप कट ऑफ क्लियर कर सको। यहाँ पे इतना अटेम्प्ट नहीं करना होगा। अगर पैंतीस क्वेश्चन आपके आ रहे हैं डीआई के तो उसमें दस से बारह सवाल करने हैं जो कि आपको सिलेक्शन दिलवा देंगे। और जो इसकी मेरिट बनेगी वो तीनों ही एग्जाम को देख के बनेगी। आपका रिटन टेस्ट होगा, है ना, साथ ही साथ आपका ग्रुप डिस्कशन होगा और आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। तो इन तीनों एग्जाम्स के, इन तीनों स्टेज के मार्क्स को कंबाइन करके आपकी मेरिट बनेगी। और जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपका एक साल का कोर्स है पीजीडीयूएफ का, है ना मैम?
Yes sir.
अब सबसे बड़ी बात आ रही है कि जो फीस आप पे करोगे उसका टेंशन है, बिकॉज सर हम कहाँ से लाएंगे साढ़े तीन लाख रुपए। यार आप बीटेक आपने किया होगा, वहाँ पे भी तो आपने तेरह लाख रुपए दिया है, पंद्रह लाख रुपए दिया है। मेरा भाई बीटेक कर रहा है, पैसा अच्छा खासा लग रहा है, बट श्योरिटी नहीं कि गवर्नमेंट जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी। बट यहाँ पे इस कोर्स के बाद आपका कैंपस प्लेसमेंट कंफर्म हो चुका है बैंक ऑफ इंडिया में। मतलब एक तरीके से बैंक ऑफ इंडिया आपको पढ़ा रही है ताकि आप जब आप बैंक में आओ, सिस्टम में आओ, तो आप सिस्टम के रूल्स रेगुलेशन को जान सको और फिर फर्स्ट डे से ही जो है आप अपनी एफिशिएंसी के साथ में काम कर सको। इसके बाद एक पॉइंट और यहाँ पे है, अगर आपको लग रहा है कि साढ़े तीन लाख रुपए देने हैं हमें और नहीं मेरे पास हैं, तो इतनी सैलरी आपके पास है कि आप छः महीने के अंदर लोन वापस कर सकते हो। और जब आपके पाँच साल पूरे हो जाएंगे बैंक ऑफ इंडिया में, तो बैंक ऑफ इंडिया आपकी फ़ीस रिफंड कर देगी, ठीक है। बैंक ऑफ इंडिया आपकी फीस रिफंड कर देगी, मतलब जो आप साढ़े तीन लाख रुपए दे रहे हो वो भी एक साथ नहीं, किस्तों में दे रहे हो। बैंक लोन देगी, आपको अपनी जेब से नहीं देना। आपका जब एक साल का कोर्स कंप्लीट हो जाएगा तो बैंक ना आपकी सैलरी से ही कुछ कुछ पार्ट ईएमआई के जरिए काटेगी, और जब पाँच साल आपके कंप्लीट हो जाएंगे इन बैंक, तो फिर आपको वो पूरा का पूरा लोन जो अमाउंट आप दोगे बैंक को, तो वो आपको टोकन मनी के जरिए बैंक आपको पूरा वापस कर देगी। सो मेरे हिसाब से ज़रूर आपको जाना चाहिए, ठीक है, ज़रूर इस फॉर्म को फिल करना चाहिए। कल से हम लोग शुरू कर रहे हैं, क्या Study Plan है आइए जानते हैं। तो Study Plan जानने के लिए हम लोग को विजिट करना पड़ेगा अपने Adda247 के स्टोर पे। और प्लीज़ आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको डाउनलोड करके रख लीजिएगा, बिकॉज बहुत सारे बच्चे बोलते हैं, है ना, <clears throat> बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर क्या Study Plan रहेगा, किस तरह से पढ़ाने वाले हैं।
We can go from here ना।
तो आपको आना है हमारे Adda247 के मेन पेज पे आना है, ठीक है। ये आपको दिख जाएगा स्पेशलिस्ट ऑफिसर अगर बात करूँ आईटी या फिर आपका General Banking Officer जीबीओ जिसे हम लोग बोलते हैं क्रेडिट ऑफिसर, ठीक है।
और क्रेडिट
तो किसी एक में आप क्लिक करोगे तो स्क्रॉल करोगे जब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो ये सारे Study Plan लगे हुए हैं। रीजनिंग का Study Plan है, क्वांट्स है, फाइनेंशियल अवेयरनेस है, इंग्लिश का है, करंट अफेयर्स है और बैंकिंग अवेयरनेस है। अगर मैं बात करूँ डीआई की, आ, मतलब क्वांट्स की, तो देख सकते हैं ये हाई लेवल डीआई ही मैंने रखा है यहाँ पे पूरा पूरा, बिकॉज यहाँ पे जो आपका पेपर का पैटर्न है वो यहाँ पे साफ साफ बोला गया है जो 35 क्वेश्चंस आने वाले हैं वो आपके आएंगे डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन से। तो मैंने आ, पहला एक जो बिगनर हैं जिनको नहीं पता डीआई के बारे में, उनको डीआई सिखाऊंगा पहले, उसके बाद लगातार लाइन से हाई लेवल डीआई रखी है। बीच में हॉलीडे इसलिए रखी है ताकि अगर कोई क्लास एक्स्ट्रा लेनी है मुझे, या मुझे आपका टेस्ट लेना है, या आपके डाउट लेने हैं, तो वो यहाँ पे इन हॉलीडेज़ में मैं आपके डाउट्स वगैरह ले सकूँ। बाकी मैं यहाँ पे RRB PO mains, IBPS PO mains, SBI PO mains 2022 जो अभी हुए हैं हाल ही में, उनकी भी मेमोरी बेस्ड डे कराऊंगा। इतना कराने के बाद मुझे लगता है कि आप 35 क्वेश्चन में से 12-13 सवाल तो आराम से बना लेंगे। बट वही है, सही डायरेक्शन ज़रूरी है। क्वालिफिकेशन सिंपल ग्रेजुएशन बोला गया है, सिंपल ग्रेजुएशन कोई परसेंटेज का बैरियर नहीं है शायद, है ना। हाँ, अगर आपके 45% है आप एलिजिबल है, आपके 58% आप एलिजिबल है, ठीक है।
कोई नहीं है, कोई नहीं है।
तो आप सिंपल ग्रेजुएट हैं, आप एलिजिबल हैं। तो ये
फॉर क्रेडिट ऑफिसर ये रख लीजिएगा। IT ऑफिसर के लिए they want 4 ईयर का आपका इंजीनियरिंग होना चाहिए, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन सब वो आपको दे रखे।
हाँ, IT officer के लिए तो बीटेक बोला गया है। मैम एक कमेंट है यहाँ पे संपूर्णा का कि सर ट्रेनिंग के बाद जॉब पक्की है? बिल्कुल पक्की है, श्योर है। ट्रेनिंग के बाद मतलब ऐसा कुछ होगा नहीं कि बैंक आपको जब पढ़ाएगा एक साल तो थोड़ा छोड़ देगा, मतलब जिसको वो पाल पोस के बड़ा करेगा, है ना।
और सर एक बात और है, जैसे बच्चों का बहुत मेरे पास आता है, ऑलरेडी मैं इस पे सारे वीडियोस बता चुकी हूँ, आप एक बार देखिएगा।
मैं देख रहा हूँ, हमने बहुत वीडियो किए हैं आपने, रोज मैम करते वीडियो एक,
नोटिफिकेशन मैंने सारे बता दिए हैं, मैंने लेटेस्ट, हाँ, let us resolve all your doubts में तो सारे ही आपके डाउट्स ले लिए हैं। आपका नोटिफिकेशन आया, उसके बाद मैंने exam pattern, syllabus, eligibility criteria, आपका resolve all your doubts, doubts बहुत आ रहे थे सर, वो सब मैंने ऑलरेडी कर दिया है। अब हम पढ़ भी रहे हैं डेली बेसिस पे, आपकी पजल एंड सिटिंग अरेंजमेंट, साथ ही साथ टॉप टेन इनइक्वालिटीज, ये सब चलता है दोपहर डेढ़ बजे, ये सब कंटिन्यू रहेगी क्लासेस। अब यहाँ पे एक अभी सर ने मेरे से एक क्वेश्चन पूछा था, आ, ये कि क्या था अभी मैं भूल गई बताने में।
कोई बात नहीं मैम। फीस के बारे में, वो कैंपस प्लेसमेंट ये जो है, जॉब पक्की है।
हाँ हाँ हाँ, एक हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, ये बात मैं एक्चुअली ये डाउट मैं आपका रिजॉल्व कर चुकी हूँ पहले भी, बट अभी जो नए बच्चे हैं उनको भी बता दूँ। अच्छा सर एक बात बताइए, जिसने ये एग्जाम है high level DI, high level puzzle and sitting arrangement, ऐसा एग्जाम पीओ मेंस लेवल टाइप का एक एग्जाम है, जिसने ये क्लियर कर दिया, एक साल उस बच्चे को पूरा पीजीडीबीएफ कोर्स कराया गया, उसके ट्राइमेस्टर्स हुए, उसके बाद कुछ एग्जाम्स हुए, क्या वो उस एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर पाएगा?
हम्म हम्म बिल्कुल आराम से होगा। वही तो कह रहे हैं, बैंक आपको जब पढ़ाएगा, आप जब वहाँ पे जो पीजीडीबीएफ का आपका ट्रेनिंग हो रहा होगा तो वहाँ पे नॉर्मल स्टूडेंट नहीं आएंगे कि जो हाँ भाई जा रहा है आ गया पढ़ने के लिए, वहाँ पे केवल वही आएंगे जो बैंकर बन चुके होंगे, फ्यूचर बैंकर ही।
इसमें होता क्या है सर, ये हाँ अरे नहीं, हम आप बात कर रहे थे तो हमें लगा कि इसमें जो आ, आपकी जो ट्रेनिंग होती है ना यार, ट्रेनिंग ऐसे नहीं, अब ट्रेनिंग जैसे आपने देखा होगा ट्राइमेस्टर वर्ड यूज़ किया गया था, तो ट्राइमेस्टर
आइए सर प्लीज़, आपका स्वागत है। हाँ, कौन सा वर्ड?
ट्राइमेस्टर
यानी सेमेस्टर होता है ना, वही ऐसे लाइक तीन तीन महीने का, ठीक है।
हाँ।
तो उसमें आपको उसी साथ उसी ट्राइमेस्टर यानी उसी सेमेस्टर जो होंगे उसी के साथ साथ आपका एक ट्रेनिंग के टाइम पर ही आपका एक एग्जाम जैसा होता जाएगा। और आपने देखा होगा वहां पर आपको स्टाइपेंड दिया जा रहा है, ट्रेनिंग लाइक स्टाइपेंड, यानी कि उसमें आपको साथ साथ आपका कह सकते हैं मेहनताना जिसको हिंदी में बोले ठेठ, हाँ उसमें पंद्रह सौ रुपये भी है आई थिंक,
अच्छा है क्या है ये? ये देखा मैंने।
नहीं, पच्चीस सौ है सर।
पच्चीस सौ माफ कीजिएगा, पच्चीस सौ और पंद्रह हजार लास्ट में है, सबसे लास्ट वाले में एग्जैक्टली
पंद्रह हजार लास्ट के थ्री मंथ जब वो आपको इंटर्नशिप पे बैंक में जब आपको इंटर्नशिप के लिए भेजा जाएगा तब।
दे दिया जाएगा तब। तो आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं कि नहीं नहीं आप ट्रेनिंग के बाद नहीं होगा, यानी कि आपका जो लास्ट सेमेस्टर हम कह सकते हैं वो आपको बैंक में बैठा के इंटर्नशिप कराया जाएगा। Internship as like like training, यानी कि आपको बैठा दिया जाएगा, बोलेगा भैया फॉर्म फिलिंग के लिए आ रहा है तो फॉर्म लोगों से भरवाओ। आप एक एग्जाम्पल बता रहे हैं हम आपको, ऐसा नहीं कि फॉर्म ही फिल करवाएंगे आपसे, वो हाँ लेवल होगा आपके आ, सारा आ, कहने का मतलब क्या कि जैसे हमारे पेपर वर्क हुए, जैसे हमारे डिजिटल बैंकिंग का हुआ कोई चीज़, तो वो सारी चीज़ें आपने जो पढ़ी होंगी वो सारा चीज़ वहाँ पर हो जाएगा।
नहीं जीपीओ है तो आपका अलग ही लेवल है।
उसी के हिसाब से आपका जैसे आ, क्या बोलते हैं वाइवा जैसा होता है ना सर, तो उसमें हमारा मेरी हमारे नाम लिस्ट बना दिया जाता है। जैसे बहुत सारे कैंडिडेट ने इसके पहले बैंक ऑफ बड़ौदा में बहुत सारे कैंडिडेट क्वालिफाई हुए, तो उनका यही कंसर्न था कि सर ऐसा चीज़ हुआ था और आ, आ, मिला भी हमको, यानी कि हमको फाइनली उसके बाद कोई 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 चैलेंज नहीं आता कि जब हम ट्रेनिंग किए ट्रेनिंग के बाद सिलेक्शन ना हो। तो आपको ये नॉर्मल रही है इस चीज़ के लिए, आप बिल्कुल माइंड से निकाल दीजिए अपने कि नहीं नहीं ट्रेनिंग के बाद हम पता चला फिर से अटक गया तो हमारा साढ़े तीन लाख रुपए चला गया। अरे कुछ नहीं भाई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। हाँ सर प्लीज़।
बिल्कुल तो सर मेरे तरफ से हो गया बाकी आप लोग अपना
हाँ मैम
Thank you sir.
डिस्कस कर लीजिए है ना कि क्या है क्या होते हैं।
तो मैं बात अब बस इन शॉर्ट में एक चीज़ बोलना चाहूँगी मैं, अ, बस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, बाद का तो आप बाद में सोच लेना प्लीज़। अभी ना जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आपको एग्ज़ाम क्रैक करना है। एग्ज़ाम क्रैक अगर आपको ऐसा लग रहा है यार ये बहुत ईजीली ईजी वे में क्रैक हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है बच्चों। एग्ज़ाम अच्छा खासी लेवल का आपका आने वाला है, कोई प्री लेवल नहीं है, ये सिंगल लेवल एग्ज़ाम है, बट एक ही एग्ज़ाम है। कंटिन्यू करते हैं सर थोड़ी देर बच्चों के साथ, है ना। I want कि मेरी पूरी टीम यहाँ पे रहे, तो सर लोगों की क्लास है बट स्टिल I want कि पूरी टीम यहाँ पे रहे। एक बार हम सभी आ जाते हैं और हाँ सभी का, तो यहाँ पे मैं सभी पूरी टीम को बुलाऊंगी और इन्हें कहीं नहीं जाने दिया जाएगा।
बहुत बड़ा योगदान है। अरे सर आपका तो मतलब बिना आपके मतलब
तो आप अभी सर मेरे साथ रहेंगे सब यहाँ पे।
अरे मैम क्या सर?
नहीं सर अभी नहीं जा सकते हैं। बैंक ऑफ इंडिया के स्टूडेंट्स जो हैं वो हम लोगों पे ही, अ, यहाँ पे हम लोगों के, अ, अ, Study Plan के लिए, साथ ही साथ हम जो उन्हें बोल रहे हैं उस पर विश्वास करके वो भरोसा करके फॉर्म फिल करने वाले हैं।
हाँ।
तो ये हमारा कर्तव्य है और ये हमारा, अ, हमें यहाँ पे खड़े होके, अ, एक यूनिटी दिखा के आप सभी से मैं एक बार बोलना चाहूँगी कि आप सब बोलिए कि यस फॉर्म भरना चाहिए या नहीं।
बिल्कुल यार मैं तो बोल ही रहा हूँ कि फॉर्म भर रहा हूँ और फॉर्म ज़रूरी भी है ठीक है? बिकॉज आपको नहीं पता कि यार क्या होने वाला है आपकी लाइफ में। इवन हमको भी नहीं पता कल क्या होने वाला है है ना? सो, क्या पता आपकी किस्मत में बैंक ऑफ इंडिया लिखा हो। शायद इसलिए अभी तक आपके जो I B P S P O mains के एग्ज़ाम है वो एक नंबर से दो नंबर से जो, जो रिपीटर्स हैं उनके एग्ज़ाम नहीं क्रैक पा क्रैक हो पा रहे हो। क्या पता किस्मत में बैंक ऑफ इंडिया लिखा हो। और कुछ ना कुछ तो सीखेंगे है ना? कुछ ना कुछ तो सीख के जाएंगे यहाँ से।
और मैं तो बोलूँगा जो अपॉर्चुनिटी आपके सामने है ज़रूर ग्रैब कीजिए, ठीक है। रिजल्ट के बारे में ना सोच के अपना आउटपुट दीजिए बेस्ट, ताकि आपको रिजल्ट उसका बेस्ट मिले, ठीक है। तो ये आपका देखिए यहाँ पे करंट अफेयर्स का भी कंप्लीट यहाँ पे है।
हाँ, तो अभी जल्दी से एक बार करंट अफेयर्स का भी देख लीजिए मैम ने आपके लिए क्या रखा है। एक बात और मैं बोलना चाहूंगी कि भाई यहाँ पे ना Study Plan हमने बहुत बड़ा, अ, मतलब काफ़ी दिनों तक नहीं खींचा जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि इसका एग्जाम आपका मार्च में हो सकता है टेंटेटिवली, क्योंकि अप्रैल से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो रही है। इसी के साथ अभी मैम, मैम को दे रही हूँ।
बिल्कुल, thank you ma'am, thank you so much. So pretty much सब कुछ मैम ने, सर ने सब कुछ बता दिया है कि कैसे क्या होने वाला है। कल से हमारा बैच शुरू हो रहा है और करंट अफेयर आप सभी को पता है कि कोई भी आजकल कोई भी बैंकिंग एग्जाम हो, सबसे इंपॉर्टेंट पिलर जो है करंट अफेयर्स हो गया है, काफ़ी ज़्यादा मार्क्स भी होल्ड करता है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से आपको बता देती हूँ, कल से हमारा बैच शुरू हो रहा है। I am sure अब तक आप सभी ने फॉर्म भर दिया होगा। तो मेरी जो क्लासेस होंगी करंट अफेयर्स जहां पर मैं आपको कराने वाली हूं वो ढाई से साढ़े तीन बजे होगी, जहां पर जिसका नाम भी मैंने 360 डिग्रीज इसीलिए दिया है कि जितने भी आपके मिनिमम एटलीस्ट हम छः महीने के करंट अफेयर्स यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है, और हर एक चीज़ उसमें आपकी कवर करवाई जाएगी, इसलिए मैंने इसका नाम भी 360 दिया है। सो मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लासेस होंगी, ये एक घंटा मैं आऊँगी और लास्ट में जो है मैंने आपके लिए यहाँ पर टेस्ट वगैरह भी जो है रखे हैं। मैं आपको यहाँ पर एक बारी लिख के बताना चाहती हूँ कि क्या कुछ यहाँ पर मैंने रखा है। सो, हमारी जो करंट अफेयर करने की अप्रोच रहने वाली है वो सिंपल रहेगी कि छः महीने के हम करंट अफेयर्स करने वाले हैं, ठीक है। उसमें जितनी भी आपकी चीज़ें हैं, जितने भी, अच्छा अगर आपने यूट्यूब के मेरे सेशंस नहीं देखे हों Bank of India के, जहां पर मैं रोज़ दो बजे लाइव आती हूँ, वहां पर मैं आजकल आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवा रही हूँ, जिससे आपको थोड़ा ये आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से सवाल पूछे गए हैं पिछले सालों में और क्या हमें अप्रोच रखनी है आगे अपनी प्रिपरेशन करते टाइम, राइट। तो अगर आप यहाँ पर नहीं आए हैं दो बजे टू पी एम, तो आप यहाँ पर जरूर आइएगा ताकि आपको आइडिया हो जाए कि कौन-कौन से एरियाज पर हमें ज़्यादा फोकस करना है और कौन-कौन से एरियाज पर हमें, हम थोड़ा कम कर सकते हैं, क्योंकि देखिए समय कम है तो हमें अभी थोड़ा सा स्मार्टली यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। अगर हम सब कुछ पढ़ने लगे तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा सिलेबस कवर करना, तो थोड़ी सी स्मार्ट अप्रोच हमें रखनी पड़ेगी और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का थोड़ा नॉलेज होना और ऑफकोर्स सिलेबस को तो हम मिस कर ही नहीं सकते और जो जो इंपॉर्टेंट एरियाज होते हैं उन्हीं पर ऐसे समय में अगर हम फोकस करें और अच्छे से अपनी तैयारी करें और एंड में जो है टेस्ट प्रैक्टिस करें। इसीलिए मैंने भी आप लोगों के लिए लास्ट में पांच जो है फुल लेंथ मॉक टेस्ट रखे हैं। फुल लेंथ मॉक टेस्ट यानी जब आपका सिलेबस पूरा हो जाएगा, पूरे छह महीने के करंट अफेयर्स मैं आपको करवा दूंगी, तो पूरे छह के छह महीने के जो करंट अफेयर्स है उनके मैं आपके साथ टेस्ट कंडक्ट करूंगी, फुल लेंथ टेस्ट जिसका मैंने नाम रखा है, ताकि आपकी एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन हो जाए, आप पढ़ाई भी कर ले हमारे साथ और उसके साथ साथ टेस्ट भी यहाँ पर आपके प्रैक्टिस हो जाएंगे। सो बेसिकली एक छोटी सी सिंपल और एक स्मार्ट अप्रोच हम करंट अफेयर्स की लेकर चलेंगे, जहां पर हम, अच्छा ये एक और बात बता दूं कि मैं इसकी आपको मंथली पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाने वाली हूं, क्योंकि हम सबको पता है एंड में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही होता है कि हमें एक महीने का कहीं एक इकट्ठा करंट अफेयर मिल जाए जहाँ से हम कवर करवा चुक कर, अपना करंट अफेयर जो है कवर कर ले। सो वो करंट अफेयर का जो पीडीएफ है वो मैं आपको क्लास में भी कवर करवाऊंगी, बाकी आपको पीडीएफ प्रोवाइड भी हो जाएगी ताकि आप अपना रिवीजन कर सके और टेस्ट मैं आपको बता चुकी हूँ। तो ये सिंपल अप्रोच रहने वाली है, but at the same time हमें थोड़ा स्मार्टली यहाँ पर करना पड़ेगा, जैसा कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। और हम एंड तक आप लोगों के साथ बने ही रहेंगे, मैं और मेरी पूरी टीम। आपको जो भी डाउट्स होंगे आप हमारे जहाँ पर आपने एनरोल किया है वहाँ पर पूछ सकते हैं, वरना हम यूट्यूब पर भी आते हैं अलग अलग स्लॉट्स पर, जैसे मैं दो बजे आती हूँ वहाँ पर पूछ सकते हैं। सबके हमारे टेलीग्राम चैनल्स भी है, तो बहुत सारे अलग अलग सोर्सेज हैं जहाँ पर आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और जो भी आपके डाउट्स हो वो आप क्लियर कर सकते हैं। सर
हाँ मैम, थैंक यू. यहाँ पर आपस में बहुत सारे लोगों का कमेंट हम देख रहे थे, कोई नहीं, आप सब सारे डाउट ले लो। आप कल से जो आपका पेड बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और आपने देखा होगा कि अभी हम आप यहाँ पे जैसे कि हम लोगों ने बात किया अभी सब यहाँ पे कि आपकी टाइमिंग क्या होगी, तो आपकी क्लास की जो टाइमिंग है आप यहाँ पे देख सकते हो, सुबह साढ़े आठ बजे से लेके सुबह साढ़े आठ बजे से शाम सात बजे तक अलग अलग टाइमिंग पर आपकी क्लासेस होंगी, ठीक है। सुबह साढ़े आठ से साढ़े नौ बैंकिंग अवेयरनेस हमसे भी लेंगे, यानी सुबह की शुरुआत बैंकिंग से स्टार्ट कर रहे हो आप, और लास्ट रात की जो एंडिंग यानी कि जो आप क्लास के पर डे की एंडिंग करोगे वो रीजनिंग के साथ करने वाले हो, तर्क शक्ति के साथ, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर Study Plan की, तो Study Plan में आप देख सकते हो नॉर्मल आपका, ठीक है, यहाँ पर फाइनेंशियल इंक्लूजन यानी कि स्कीम्स की बात करें, ठीक है, financial inclusion schemes like normal आपकी चीज़ें हैं जिसमें आपके बहुत सारी स्कीम आते हैं। लास्ट ईयर में भी स्कीम देखने को मिला था, जैसे आपने नॉर्मल फाइनेंशियल इंक्लूजन जैसे जनधन योजना, सुरक्षा बीमा, जीवन ज्योति, अटल पेंशन, ठीक है, और नॉर्मली अब बहुत सारी चीज़ें हैं। और फिर आपको उसके बाद हिस्ट्री ऑफ बैंक और function of bank, types of account, loan, ATM, RBI history, functions, ये नॉर्मल देखो जो भी टॉपिक, जो भी आपका बैंकिंग अवेयरनेस का सिलेबस है वो बिल्कुल नॉर्मल सिलेबस है आपका, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है यहाँ पर, ठीक है। अगर प्रीवियस ईयर पैटर्न को उठा के पॉइंट आउट किया जाए, देखा जाए, तो उसमें आपने देखा होगा बहुत नॉर्मल क्वेश्चंस पॉइंट आउट किए गए थे, ठीक है। इसके पहले के पहले टाइप्स ऑफ एटीएम भी पूछा गया था, तो वो भी मैंने यहाँ पे लगा रखा है। आरबीआई हिस्ट्री से भी क्वेश्चन आए थे। आरबीआई, हाँ एक चीज़ और, आपके यहाँ से ही जो स्टैटिक बैंकिंग है, बैंकिंग को रिलेट करके क्वेश्चन पॉइंट आउट किया जा सकता है, जो जिसको हम लोग कह सकते हैं करंट बैंकिंग, तो वो भी चीज़ आपको देखने को मिलेगी इसके आगे में, ठीक है। आपको या, इसी के साथ क्लास आपकी छह क्लासेस और होंगी जो करंट बैंकिंग को रिलेट करेगा यहाँ पर, ठीक है। लाइक जैसे अभी आज हम लोगों ने आ, शाम में चार से साढ़े चार या पौने पाँच तक हम लोगों ने क्लास करवाया है, तो वहां पर आपने गौर किया होगा कि वहां पे क्वेश्चन जो थे वो करंट बैंकिंग जनवरी से मैंने उठाया था, और एक दो दिन की क्लास क्वेश्चंस थे जिसमें इतने ताबड़तोड़ तरीके से क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर हम और सारी चीज़ें कल हम आपसे अपडेट कराएंगे क्लास में। हम चाहते हैं कि आप, आप सारे सब्जेक्ट के आप एक बार ही सिलेबस देख लो, देन उसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं सारी चीज़ें। मैम
थैंक यू सर. मैं जल्दी से आपको Study Plan हाय नितिन, ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं जल्दी से एक बार आपका Study Plan दिखा देती हूँ फॉर रीजनिंग, थोड़ा आपको अलग लगेगा, बट, uh, uh, एक मेरे पास क्वेश्चन आया कि मैम हम बिगिनर, बिल्कुल बिगिनर हैं, तो मैं आपको बार बार ये बात बोल चुकी हूँ, अगर अभी स्टार्ट किए, फेब में स्टार्ट किए प्रिपरेशन, तो बस आप, uh, एक्सपीरियंस के लिए देने जाइएगा, बट यहाँ पे I don't think कि एक महीने के अंदर आप, uh, ये एग्ज़ाम बिल्कुल, मतलब इससे एक्सपेक्टेशन मत रखना कि यार ये निकालेंगे हम, क्योंकि एक महीने के अंदर अंदर हर चीज़ कर लेना, कट ऑफ क्लियर कर लेना, और कंपटीशन आप सभी को पता है कि जो बच्चे R R Bs, I B P S ये सब दे चुके हैं वो सभी देंगे वो ये वाला एग्ज़ाम, तो एक कंपटीशन रहेगा। अगर अभी बिल्कुल आपने स्टार्टिंग की है इसकी तो आई वुड नॉट रिकमेंड। हाँ आप जा सकते हैं, दे सकते हैं, बट हाँ इससे ज़्यादा होप मत रखना कि हाँ हो जाएगा मेरा, क्योंकि बहुत, अ, ऐसे, ऐसे ही नहीं हो जाएगा। प्री लेवल नहीं है, एक मॉडरेट लेवल का एग्जाम आएगा। यहाँ पे रीजनिंग में यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे आप सबसे पहले देखेंगे मैंने जो स्टार्टिंग की फोर टू फाइव क्लासेस है वो मेरी मिसलेनियस की है। इसमें मैं आपको coding, decoding, alphanumeric series, inequality, syllogism, direction, distance, blood relation, इससे जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होने वाले हैं वो कराऊंगी। पहले थोड़ा सा हम कॉन्सेप्ट भी देखेंगे और उसी के साथ हम क्वेश्चंस देखेंगे कि कौन से कौन से क्वेश्चंस के आने की सबसे ज़्यादा चांसेस हैं। <coughs> उसके बाद आप देखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा Study Plan में, आ, सबसे पहली बात, मेरी जो बैच होगी वो आपकी शाम छः से सात बजे होगी, डेली बेसिस पे होगी। और यहाँ पे पजल और सिटिंग अरेंजमेंट मैंने बहुत सारी रखी हैं क्योंकि मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके यहाँ से ही आएंगे। एक बात और, ये बैच यहाँ पे छः, छः से सात लिखा है, बट ये, आ, कुछ कुछ दिनों, आ, कुछ कुछ डेज में इसमें सेवन थर्टी तक ये बैच जाएगी, डेढ़ घंटा भी हम इसमें करेंगे कवर, क्योंकि मुझे पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट में चाहिए होगा उतना टाइम। ठीक है, यहाँ पे पजल सिटिंग अरेंजमेंट है, उसके नीचे मैंने कुछ एक्सपेक्टेड पेपर भी करवाए हैं जिसमें हम मिसलेनियस और पजल सिटिंग अरेंजमेंट इन दोनों को ही मिक्सअप करके करेंगे। ये मैंने फोर्टीन्थ मार्च तक खत्म करने की कोशिश की है। अगर डेट, अ, आगे की आती है, मतलब अगर मार्च के एंडिंग में हो रही है तो इसमें थोड़े दो तीन दिन और, सॉरी ये मेरा फोर्टीन मार्च नहीं, सॉरी सिक्सटीन्थ मार्च तक मैंने इस, अ, को करा है फिल। <coughs> अगर सिक्स, समझ लीजिए मार्च के एंड में अगर ऐसा हुआ, वैसे मुझे लग नहीं रहा है कि बिल्कुल मार्च के एंड में आएगा, पर अगर ऐसा हुआ कि मार्च के एंड में एग्जाम का डेट आया तो हम यहाँ पे और दो तीन, अ, क्लासेस और यहाँ पे कर लेंगे, आपके डाउट सेशन ले लेंगे या फिर मॉक टेस्ट कर लेंगे। ठीक है, मेन है सबसे ज़्यादा puzzle and sitting arrangement high level की होगी यहाँ पे, मिसलेनियस भी जो, अ, अ, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन है वो किए जाएंगे, और हर एक को पहले कॉन्सेप्ट देखेंगे और उसके बाद हम उसे सॉल्व करेंगे। अब मैं बुलाऊंगी यहाँ पे वीर सर को, वो भी एक बार अपना Study Plan यहाँ पे डिस्कस कर लें। और, अ, ठीक है सर आप आ जाइए। अब मैं क्या बोलूँ, सब मैं ऑलरेडी सब कुछ बता चुकी हूँ boi के बारे में बच्चों को।
Thank you ma'am.
Thank you.
So दोस्तों देखिए, आप जब प्रिपरेशन करते हैं किसी भी एग्जाम की तो एक बेसिक लेवल की नॉलेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, हो जाती है। देखिए आपका पेपर कहीं ना कहीं अगर हम देखें जो बैंकिंग सेक्शन, जो जनरल अवेयरनेस सेक्शन है वो कहीं ना कहीं हाईली करंट अफेयर ओरिएंटेड रहता है। लेकिन करंट अफेयर को समझने के लिए उसमें से क्या चीज़ें आती हैं क्या नहीं आती हैं, और आपका आगे एक और सेक्शन है दोस्तों, इंटरव्यू पार्ट, ठीक है। तो दोनों को ही कवर अप करने के लिए आपको बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस की कोर नॉलेज यहाँ पे होनी चाहिए। तो देखो कोर नॉलेज के रिगार्डिंग सर आप क्या पेड पेड ही करते रहोगे, क्या यूट्यूब पे कुछ नहीं होगा? तो देखो दोस्तों, यूट्यूब पे हम डेडिकेटेड सेशंस कर रहे हैं कंडक्ट, जहाँ आपको बहुत ही बेसिक लेवल पे कवर अप कराया जा रहा है, बैंकिंग का आपको पूरा फाउंडेशन क्रिएट किया जा रहा है। तो आप मेरे साथ वहाँ पे जुड़ सकते हैं साढ़े तीन से चार बजे के बीच में, यूट्यूब पे ही है फॉर फ्री। आप ऑलरेडी बहुत सारे सेशंस वहाँ पे हो चुके हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं, आपको मज़ा आएगा डेफिनेटली कि बैंकिंग में मतलब एक जो टेंशन रहती है ना बेसिक चीज़, सर क्या होता है बैंक एक्चुअली में, हम कुछ चीज़ें रटे रहते हैं, तो वो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो बेस बनाने के लिए आपको वो सेशंस हेल्प करेंगे। Now coming to the course part दोस्तों, अगर कोर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे मैं और वैभव सर दोनों सर दोनों ही थोड़ा सा बर्डन शेयर करेंगे क्योंकि टाइम कहीं ना कहीं कम है। तो उसके अकॉर्डिंग हमने आप लोगों के लिए प्लान डिवाइस किया है। बैंकिंग अवेयरनेस जो है वो वैभव सर आपको कराएंगे, उसमें बैंकिंग स्ट्रक्चर वगैरह जो है वो आपको बेसिक जो types of banks and each and everything related to banks वो बताएंगे। उसको थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जब हम बात करेंगे रिस्क मैनेजमेंट और एनपीएस क्या होते हैं, बेसल नॉर्म्स क्या है, कैसे रिस्क को मैनेज किया जाता है, कैसे रिस्क को मिटिगेट किया जाता है, वो एडवांस नॉलेज जो कहीं ना कहीं इवन आपके रिटर्न पेपर में भी पूछी जा सकती है और इंटरव्यू में तो डेफिनेटली आपसे पूछी ही जाती है, ठीक है। तो वो कवर आप मैं यहाँ पे आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस में कराऊंगा। फाइनेंशियल अवेयरनेस में हम सिर्फ बैंकिंग का पार्ट नहीं करेंगे दोस्तों। यहाँ पे हम अगर देखें तो मैं एक रफ आइडिया दूं आपको तो मैं लिख के बता देता हूँ, एक सेकेंड। यहाँ पे दोस्तों हम जो प्राइमरी सेकेंडरी मार्केट है वो हम यहाँ पे कवर अप करेंगे। Risk management in banking sector है वो यहाँ पे हम कवर करेंगे, ठीक है। फिनटेक के बारे में थोड़ा सा जानेंगे। आजकल आप देख रहे होंगे सीबीडीसी वगैरह बहुत ज़्यादा हाइप में रहता है, तो वो अपने को पता होना चाहिए कि क्या है क्या नहीं है, what are the latest fintech technologies, वो सारी चीज़ें हैं। चेंजिंग लैंडस्केप जो हम ट्रेडिशनली जो बैंकिंग सिस्टम था उससे आगे चल के क्या what are the different generations of the banking यहाँ पे आ चुकी हैं। वन फर्स्ट जनरेशन होती थी हमारी प्री इंडिपेंडेंस, जहाँ पहली बार इंडिजिनस बैंक्स बनाए गए थे, फिर उसके बाद second generation, then third generation में नेशनलाइजेशन किया गया, तो now we are moving towards fifth generation. तो क्या है ये सब चीज़ें, ठीक है। तो आपका एक बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक आपको complete banking and financial awareness यहाँ पे कराया जाएगा। मेरी जो क्लासेस रहेंगी दोस्तों वो यहाँ पे सुबह 11 से 12 के बीच में रहेंगी, स्टार्टिंग फ्रॉम ट्वेंटी सेकेंड फेब से लेके फिफ्टींथ मार्च। अब ये देखिए जो टाइम यहाँ पे रखा गया है फिफ्टीन मार्च, अब बच्चों के मन में डाउट आ रहा होगा कि सर ये क्लासेस दस क्लासेस क्या काफ़ी हैं? बहुत ज़्यादा, they are more than enough, ठीक है। ऑलरेडी ये बहुत ज़्यादा है। वैभव सर आपको कंटेंट करवा रहे हैं, मैं आपको यहाँ पे कंटेंट करवा रहा हूँ। उसके अलावा करंट अफेयर जो आपका मेजर फोकस है वो वैभव सर भी कराएंगे, जो मेरे एंड में पॉसिबल होगा वो मैं कराऊंगा, आरबीआई नोटिफिकेशंस वगैरह, ठीक है। आपको पिंकी मैम भी यहाँ पे कंटेंट कराएंगे। तो मेन पेपर जो है रिटर्न पॉइंट जो है वो आपका कहीं ना कहीं मेजरली वहाँ पे करंट अफेयर का रोल रहेगा, लेकिन वहाँ पे स्टैटिक पोर्शन भी रहेंगे और वो आपको एंड टू एंड कवरेज यहाँ पे मिल जाएगी इन दीज सेशंस. जो आपके साथ शेड्यूल दिया है that is more than enough to crack this exam. कोई आपकी क्वेरी है दोस्तों तो आप पूछ सकते हैं।
तो दोस्तों आई थिंक दैट्स ऑल, आपको पूरे बैच का आइडिया लग गया होगा। तो वैभव सर, अगर आप थोड़ा सा बच्चों को एनरोल के रिगार्डिंग और जो कोड वगैरह है वो अगर आप बता दें प्लीज़।
सर यहाँ पे कुछ नहीं, बच्चों को पता होगा, इनफैक्ट हम लोग जो क्लासेस डिस्कस करते हैं उनको पता होगा, अगर उन्होंने क्लास देखा होगा तो आपको जाना है adda247 डॉट कॉम पर और जाना है बैंक, बैंक ऑफ इंडिया के, ठीक है, bank of India credit officer के सेक्शन में, ठीक है। यहाँ पे हम बता देते हैं बिल्कुल स्टार्टिंग से आप कुछ लाइक कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। बैंक ऑफ इंडिया पे जाओगे तो ये आपके ऑप्शन हो गए। यहाँ पे bank of India credit officer, bank of India IT officer, ठीक है, ये आईटी खुल गया। यहाँ पर हम बैंक ऑफ इंडिया क्रेडिट, वहाँ से बैक कीजिएगा सर, यहाँ बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट ऑफिसर पर जाते हैं। अगर आप क्रेडिट ऑफिसर का फॉर्म फिल कर रहे हो तो यहाँ पे व्यू ऑफर्स पर जाते हैं और यहाँ पर आपको लगाना है बैंक ऑफ इंडिया 23 कोड। क्या लगाना है आपको, ठीक है, बी ओ आई 23। इस कोड को आप अप्लाई करते हो तो ये देखो आपका डबल टू डबल नाइन हो जाएगा, बी ओ आई 23, ठीक है।
एंड दोस्तों आप ऐप के थ्रू बाई करोगे ना तो वहाँ एडिशनल डिस्काउंट मिलता है, तो do not पे दिस प्राइस।
हाँ एडिशनल डिस्काउंट, हाँ हाँ, और कम हो जाएगा सर इससे, एग्जैक्टली।
<laughs> और कम हो जाएगा। हाँ,
तो जिन्होंने अभी तक इनरोल नहीं किया, अगर आपने फॉर्म फिल किया और आप चाहते हो कि हाँ आपका ये पेपर क्वालिफाई हो, जो टाइम है हमारा, और इस साल आपके संघर्ष का, जीवन का, कहते हैं ना जो हम लोग टारगेट बना के रखे हैं गवर्नमेंट जॉब हमारा, तो उस संघर्ष का अंतिम वर्ष हो, तो बैंक ऑफ इंडिया उसके लिए सबसे सूटेबल है।
टारगेट बनाते हैं, बिल्कुल
आपका 4 से 5 महीने के अंदर हला भला हो जाना है कि आप जा रहे हो, इन कर रहे हो, आप आउट हो रहे हो, तो यार आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है डियर। क्यों सर?
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों बस आप मन बना लीजिए, अगर बैंक ऑफ इंडिया क्रैक करना है तो start your preparation, free sources YouTube पे प्रैक्टिस चलती रहेंगी, कोर्स में एनरोल करना है तो सर ने सारी डिटेल्स शेयर कर दी हैं। तो चलिए दोस्तों, on this note we your mentors now signing out.
Bye bye, take care.